तो दोस्तों आईपीएल 2024 में आज डबल हेडर मुकाबले खेले गए, जो कि 36वां और 37वां मुकाबला, जहां 36वां मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स बनाम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला गया और इस मुकाबले में कोलकाता नाइट राइडर्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को हराकर Points Table में दूसरे स्थान पर पहुंच चुकी है, जबकि सैंतीसवां मुकाबला पंजाब किंग्स बनाम गुजरात टाइटंस के बीच खेला गया और इस मुकाबले में गुजरात टाइटंस ने पंजाब किंग को हराकर Points Table में काफी बड़ा उलटफेर कर दिया, जहां पंजाब किंग्स को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है, तो वहीं गुजरात टाइटंस Points Table में बड़ी बढ़त बना ली। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम किस स्थान पर है, कितने पॉइंट के साथ, और यहां से अब प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को कितने मैच और जो है जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी को बता दूं, अगर आपको किसी भी मैच का टॉस विनर या मैच विनर का प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raghav Cricket analyst को कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी पूरी डिटेल आपको स्क्रीन पे देखने को मिल पा रही होगी। इनका प्रेडिक्शन जो है काफी बेहतर रहता है। तो दोस्तों सैंतीसवें और छत्तीसवें मैचों के बाद जो टीम Points Table में सबसे आखिरी स्थान पर है वो है आज का मैच हारने वाली team Royal Challengers Bengaluru. Faf du Plessis की कप्तानी वाली टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को आज के मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने हरा दिया, जहां अब तक इस टीम ने आठ मैच खेला है और इन आठ मैचों में से सात मैचों में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि सिर्फ एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के पास टोटल दो पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में काफी खराब है, minus one point zero four six इस टीम का नेट रन रेट। अभी इस टीम को छह मैच और खेलें और आने वाले इन छह के छह मैच में जीतने के साथ साथ इस टीम को अपना नेट रन रेट जो काफी बेहतरीन करना होगा, साथ में इस टीम को बाकी अदर टीमों पर डिपेंड रहना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला 25 अप्रैल को सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ खेला जाने वाला है और यह मुकाबला हैदराबाद में खेला जाएगा। जबकि Points Table में नौवें स्थान पर जो टीम है वो है आज का मैच हारने वाली टीम पंजाब किंग। सैम करन की कप्तानी वाली टीम पंजाब किंग को आज के मैच में गुजरात टाइटंस ने हरा दिया, जहां पंजाब किंग जो अब तक आठ मैच खेली है और इन आठ मैचों में से छह मैचों में पंजाब किंग को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि सिर्फ दो मैचों में इस टीम ने जीत हासिल की है। पंजाब किंग के पास टोटल चार पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में काफी खराब है। इस टीम को छह मैच और खेलें और आने वाले इन छह के छह मैच में पंजाब किंग को जीत हासिल करने के साथ साथ अपना नेट रन रेट जो है बेहतर करना होगा प्ले में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं पंजाब किंग्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ 26 अप्रैल को कोलकाता में खेला जाएगा। जबकि Points Table में जो टीम आठवें स्थान पर है वो है दिल्ली कैपिटल। ऋषभ पंत की कप्तानी वाली टीम दिल्ली कैपिटल जो अब तक आठ मैच आईपीएल 2024 में खेली है और इन आठ मैचों में से पांच मैचों में दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि तीन मैचों में इस टीम ने जीत हासिल कर ली है। दिल्ली कैपिटल्स के पास टोटल छह पॉइंट है, नेट रन रेट जो है minus zero point four seven seven है, जो कि काफी खराब। अभी इस टीम को छह मैच और खेलें और आने वाले छह मैचों में से कम से कम पांच मैच में और दिल्ली कैपिटल को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। साथ में दिल्ली कैपिटल्स को अपना नेट रन रेट जो है और भी बेहतरीन करना होगा। वहीं दिल्ली कैपिटल्स अपना अगला मुकाबला 24 अप्रैल को गुजरात टाइटंस के खिलाफ अपने home ground Arun Jaitley stadium में खेलने वाली है। जबकि Points Table में जो टीम सातवें स्थान पर है वो है मुंबई इंडियंस। हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम मुंबई इंडियंस जो अब तक सात मैच आईपीएल 2024 में खेली है और इन सात मैचों में से चार मैचों में मुंबई इंडियंस को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि तीन मैचों में इस टीम ने जीत हासिल की है। मुंबई इंडियंस के पास टोटल छह पॉइंट है, नेट रन रेट जो है minus zero point one three three है, जो कि दिल्ली कैपिटल से थोड़ा बेहतर। अभी इस टीम को सात मैच और खेलें और आने वाले इन सात मैचों में से मुंबई इंडियंस को कम से कम पांच मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। मुंबई इंडियंस आने वाले अपने सभी सात के सातों मैच में जीत दर्ज कर लेते तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में जगह पक्की कर सकती है। मुंबई इंडियंस अपना अगला मुकाबला कल यानी 22 अप्रैल को राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेलने वाली है, जबकि Points Table में छठे स्थान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली टीम गुजरात टाइटन। शुभमन गिल की कप्तानी वाली टीम गुजरात टाइटन ने आज के मैच में काफी बेहतरीन प्रदर्शन करके पंजाब किंग को हरा दी, जहां गुजरात टाइटन जो अब तक आठ मैच खेली है और इन आठ मैचों में से चार मैचों में गुजरात टाइटन को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि चार मैचों में इस टीम ने जीत दर्ज की है। गुजरात टाइटन के पास टोटल आठ पॉइंट है, लेकिन नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में बेहद ही खराब है। अभी इस टीम को छह मैच और खेलें और आने वाले इन छह मैचों में से कम से कम चार मैच में और गुजरात टाइटन को जीत हासिल करने के साथ साथ इस टीम को अपना नेट रन रेट जो काफी बेहतर करना होगा प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं गुजरात टाइटन अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाले वो मुकाबला दिल्ली कैपिटल के खिलाफ 24 अप्रैल को खेलेगी, जबकि Points Table में पांचवें स्थान पर है लखनऊ सुपर जायंट्स। केएल राहुल की कप्तानी वाली टीम लखनऊ सुपर जायंट्स जो अब तक सात मैच आईपीएल 2024 में खेली है और इन सात मैचों में से तीन मैचों में लखनऊ सुपर जायंट्स को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि चार मैचों में इस टीम ने जीत दर्ज की है। लखनऊ सुपर जायंट्स के पास टोटल आठ पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point one two three है, जो कि गुजरात टाइटंस से काफी ज्यादा बेहतरीन है।
अभी इस टीम को सात मैच और खेलें और आने वाले इन सात मैचों में से लखनऊ सुपर जायंट्स को कम से कम चार मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला खेला जाएगा चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ तेईस अप्रैल को और ये लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए काफी महत्वपूर्ण मुकाबला रहने वाला है। जबकि पॉइंट्स टेबल में चौथे स्थान पर है चेन्नई सुपर किंग। ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली टीम और defending champion Chennai super king जो अब तक सात मैच आईपीएल 2024 में खेल चुकी है और इन सात मैचों में से तीन मैचों में चेन्नई सुपर किंग को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि चार मैचों में इस टीम ने जीत दर्ज की है। चेन्नई सुपर किंग के पास टोटल आठ पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point five two nine है, जो कि लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस से काफी ज्यादा बेहतरीन है। चेन्नई सुपर किंग को अभी सात मैच और खेलना है। अभी इस टीम को इन सात मैचों में से कम से कम चार मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं चेन्नई सुपर किंग आने वाले पांच या फिर छह मैच में और जीत दर्ज कर लेते तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। चेन्नई सुपर किंग का अगला मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ तेईस अप्रैल को खेला जाएगा, जबकि पॉइंट्स टेबल में तीसरे स्थान पर है सनराइजर्स हैदराबाद। पैट कमिंस की कप्तानी वाली टीम सनराइजर्स हैदराबाद जो आईपीएल 2024 में अब तक काफी बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए नजर आ रही है। अब तक इस टीम ने सात मैच खेले और इन सात मैचों में से मात्र दो मैचों में सनराइजर्स हैदराबाद को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि पांच मैचों में इस टीम ने जीत दर्ज की है। सनराइजर्स हैदराबाद के पास टोटल दस पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point nine one four है, जो कि काफी ज्यादा बेहतरीन है। अभी इस टीम को सात मैच और खेलें और इन सात मैचों में से कम से कम तीन मैच में और सनराइजर्स हैदराबाद को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला खेला जाएगा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के खिलाफ, जबकि पॉइंट्स टेबल में दूसरे स्थान पर पहुंच चुकी है। आज का मैच जीतने वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स। श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स ने आज के मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को एक रन से हराकर पॉइंट्स टेबल में दूसरे स्थान पर जगह बना ली है। कोलकाता नाइट राइडर्स जो अब तक सात मैच खेली है और इन सात मैचों में से दो मैचों में कोलकाता नाइट राइडर्स को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि पांच मैचों में इस टीम ने जीत दर्ज की है। कोलकाता नाइट राइडर्स के पास टोटल दस पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus one point two zero six है, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद से काफी बेहतर है। अभी इस टीम को सात मैच और खेलें और इन सात मैचों में से कम से कम तीन मैच में और इस टीम को जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स आने वाले चार या फिर पांच मैच में और जीत हासिल कर लेते तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। कोलकाता नाइट राइडर्स का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला पंजाब किंग के खिलाफ 26 अप्रैल को खेला जाएगा, जबकि पॉइंट्स टेबल में पहले स्थान पर है राजस्थान रॉयल्स।
संजू सैमसन की कप्तानी वाली टीम राजस्थान रॉयल्स जो पहले स्थान पर बनी हुई है। इस टीम ने आईपीएल 2024 में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया, जहां तक इस टीम ने सात मैच खेला है और इन सात मैचों में से मात्र एक मैच में राजस्थान रॉयल्स को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि छह मैचों में इस टीम ने जीत दर्ज की है। राजस्थान रॉयल्स के पास टोटल बारह पॉइंट है। नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में काफी अच्छा प्लस zero point six seven seven इस टीम का नेट रन रेट। अभी इस टीम को सात मैच और खेलने और आने वाले इन सात मैचों में से कम से कम दो मैच में और राजस्थान रॉयल्स को जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं राजस्थान रॉयल्स आने वाले चार मैच में और जीत हासिल कर लेती तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में जगह पक्की कर लेगी। राजस्थान रॉयल्स अपना अगला मुकाबला कल यानी 22 अप्रैल को मुंबई इंडियंस के खिलाफ अपने होम ग्राउंड पर खेलने वाली है। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2024 का नया Points Table, जो कि 36वें और 37वें मैच कोलकाता नाइट राइडर्स बनाम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु गुजरात टाइटंस बनाम पंजाब किंग के मैच के बाद का है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या राजस्थान रॉयल्स पहली टीम रहेगी जो आईपीएल 2024 के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करेगी? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.